तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं if condition के कुछ questions जो कि हमने last classes बताया था if condition को कैसे हम discuss करेंगे इसके बारे में चलिए हम use करते हैं सबसे पहला question पर आप दे हैं हमाई पास questions कुछ है और वह में जिन्सकों solve भी किया है है ठीक है हम आपको एक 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 करके सारे कोशिंज बताते हैं तो सबसे पहला कोशिंज है कि यहां भी कमिशन जो है आपका क्वांटिटी जो है कमिशन देना है क्वांटिटी अगर गेटर देन क्वांटिटी मल्टिप्लाइ बाइ फॉट्टी यहां पर देखिय अगर क्वांटिटी गेटर देन सिश्चिटी आपको इसको इसको एक शिरुत्मी ते यहां पर सिंपल लगता कि अगर क्वांटिटी इस ग्रेटर दान 60 या ग्रेटर दन इक्वल टू 60 तो क्वांटिटी मुल्टिप्लाइबाइब 40 अधर बाइब जीरो सिंपल लगेगा यहां पर आपने इसके ऊपर कंडिशनल पॉममेटिक भी लगा दिया है कोई वाद नहीं तो चुर्ण था हमारा दूसरा था कि इसको बैक एर इसके भी किया जा सकता है नवी सिंद्दा जी में यवाज आ लिए आपको मैं म्यूट कर दिया आपको कुछ पूछना पता है मैं म्यूट भी पूछ लिजेगा तो यहां पर विदावट इफ कैसे होगा यहां पर कंडिशन देंगे कि इफ इफ नहीं माँ यह दिदावट करना है हमने बताया कि हम डारेक्टली इसमें कंडिशन दे सकते हैं कि greater than equal to या greater than 60 हम करेंगी तो result आपका true और false में आएगा अब action में क्या होता है कि true equal to one and false equal to zero होता है एक कैसे साविद करेंगे तो इन दोनों को आप आपस में plus कर दीजिए तो one आएगा अगर मैं true को दो बार लिखू तो true आएगा एक बार लिखू तो false आएगा इसका मतलब है true equal to one and false equal to zero अगर मैं इसी को अगर मैं इस conditions को bracket में रखता हूँ और इसके ऊपर मैं multiply इसकी quantity कर देता हूँ तो क्या होगा कि अगर जहां false होगा वहाँ पे zero से multiply होगा और जहां पे true होगा वहाँ पे one से multiply होगा और हम जानते हैं कि mathematics में अगर zero से multiply करते हैं तो zero आता है one से करता है तो जो number होता होगी same आता है तो यहाँ पे आपकी quantity आ जाएगी और जो greater than 60 है greater than 60 नहीं है वहाँ पे zero आ जाएगा अब यहाँ इसको एक बार और bracket में रखें और इसको multiply by 40 कर दें आपका result आ जाएगा तो सबसे तरह समझें कि कैसे हुआ और दूसरा अब इसमें कोश्चन आता है आकर ऐसा करेंगे क्यों क्या हम करेंगे क्यों हमारे पास पाने की supply है तो हम कुवा खो देंगे क्यों करेंगे करेंगे तो बेसिकली इसको मुझे किसी इंट्रिव्यू में पूछा था आज से करीब आर दस साल पहले और मुझे बहुत अच्छा लगा इसलिए मैंने अपने करास की सिलेवर्स इसको डाल दिया ठीक है सर किसी को डाउटिस में किसी को डाउटिस में चलिए चलिए कुछ खास नहीं में रखता तो इसके कुछ नहीं करना था आप गलत कर दिये इसको क्या कर दूद क्या था अप लगा दिये लिकिन जरूट नहीं थी जहां जरूट तो वहां लगाई है इस अगर गेटर तन इक्वल टू फुट्टी है तो पास सिंपल सा हम लिखेंगे जो कि यह तो आपको पता ही है इसको बटाने के जरूट नहीं है फिर भी मैं यहां पर लिख देता हूं ऐसे फॉर्मिल्टी को नहीं क्वेश्टन थी में यहां पर अगर टैक्स निकालना अकर एमार्पी गेटर दें 500 है तो यहां पर टैक्स आना चाहिए बारव परसें अधर वाज परसें तो यहां पर इस कंडीशन यहां पर नहीं इस कंडीशन लगाया हूँआ है कि इसमें दो इफ लगा दिया है यहां पर दो इफ की जुरुत थी नहीं रॉबिन जी जहां जो जुरुत है वहां लगाई है और एक इफ हो जाएगा इससे पहले भी आविक्रत किया है आपने दो इफ की जुरुत नहीं है कि यहां पर अगर्गेटर ने 500 है तो मर्पी का बारा परसंट चाहिए बारा परसंट निकाहने कि यह समय इसका परसंटेज लगा देना अधर बार पी फाइप परसंट चाहिए तो इस पार्ट के अंदर में आप यहां दे सकते हैं अब इसको नीचे के दरफ ड्रैक है पार्ट मान पर कोश्चन्स है यहां पर देखिए क्या है कि यहां में बेसिकली टाइम है तो यह समझाने के बार देखिए कर रहा हूं और टाइम को इस फॉर्मूला ने किसी फॉर्मूला ने कैसे डालेंगे यहां पर समझा रहे हैं और इसको कैसे करेंगे कि यह कंपेर गेंटर दस मुझे का है यह नहीं है तो उसके लिए दो तरीके एक तो कहीं पर टाइम लिखतो और फिर उसमें आप सिंपल सा दे वोटी अधरवाइज एंटी लेकिन आपको किसी सेट के आपको नहीं रखना है तो क्या केजिए यहां पर आप इस फॉर्मर लगाएं और इसको टाइम फॉर्मले के अंदर डाल दे कि टाइम आवर मिनट सेकेंद तो तरीके इस्तिमाल कर सकते हैं अब चाहे हमने को बात करें यह पास और फेल था यह तो मैंने कला को बताया ही था कि इसमें हमने हमने किया हुआ है और यहां पर बिदाव कांटिव का यूज किया है नेश्चरीव जो कल्ले ने बताया था उसका भी इस्तिमाल कर सकते थे हां अब इसमें आता है ग्रेडिक सिस्टम मुझे इसमें ग्रेड देना है तो जैसे इन्होंने लगाया हुआ है कि आगा है आगर पर यहां कि टिक किया है ठीक है इसका इस्तिमाल कर सकते थे आपने यहां जो एंड का इस्तिमाल किया रोबिन जी एंड का इस्तिमाल करना जो औरी नहीं था क्यों देखिए एंड का इस्तिमाल करते हैं जब मुझे एक बिट्वीन का वे दो ही चाहिए को चाहिए तो सिर्फ इसी को रेना है तो उस केस में हम यहां पर अंड लगाएंगे क्योंकि हमें पता है कि 85 से नीचे और 95 कुछ नहीं देना है तो यहां पर अंड कर सकते हैं और हमने यहां इसको यहां पर सेलेक्ट किया और बोला कि अगर एक ग्रेटर तन इकोल टू एट्टीफाइ कॉमा वापस इसको सेलेक्ट किया और ले इस तन इकोल टू नाइट्टीफाइ ठीक है तो इस केस में मैं यहां पी दूंगा जो भी अमदे की एक्स्टिया देना है बट इस ते ऊपर उसमें ऐसा नहीं देना था क्यों क्यों कि इस सेलें में हर किसी के लिए कुछ ना कुछ है कुछ नंबर आएगा तो कुछ ना कुछ ग्रेड उसको मिलेगा ही मिलेगा तो उस केस में आप सिक्वेंस ने लेकर चलें ठीक है अगर 4 लेस दन 40 होगा तो सी डेगा राकी इसको इग्नोर कर देगा अगर नहीं 40 से ऊपर वगा तो दूसा इव चलेगा असा नहीं होगा देन अगर आगे चलेगा इस तरह से कंत्री मैं में चलती रहे कि तो और कहा पर लगराना है सबर्ज़ना आंगे आपको किसी उडाउट तो नहीं है हाँ ग्रेश्ट मांद देखे बास करना जैसे कि आप जैसे बोलना चाहते है 40C आए गा चलिए उसके लिए अलग एक अलग मैं सिस्टम त्यार करता हूँ यहाँ पे चलिए यह मैने किया था एक बार एक ब्रेश्ट मेर दिए है मेरा बेटा मेरे साथ हे इसा स्कूल बंद हमारे साथ यह रखता है एक मेर दे दी जैसे परसां करेंगा इसको फॉमबग देता हूँ ठीक देब बोड़े देदेगे घंग यद चान हाँ यद रड़ हाँ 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 कर दो चले लिख bị चली वी Carnic ॐ रा घ्रिष changing mark दनाय र 갖고 किए इसा था छोई किया था कि जैसे कि यहां पर मैं नाम देता है और यहां पर इसाथ wide कि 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 पोश्चन का यहां में था कि हम जो है हमारे पास टोटल जो हैं फाइब मार्क्स की ग्रेशिंग दे सकते हैं ठीक है हम तोटल फाइल मार्क्स की ग्रेशिंग दे सकते हैं तो अगर मुझे इसमें देखना आया जैसे कि मान लेजिए किसी में हमारा जोए 23,30 पर पास है यहां पर क्या है कि अगर मैंने मान लेजिए कि यहां पर 27 है और यहां पर 29 है तो मैं इसको यहां पर इसको तीन नंबर और इसको एक नंबर दे के पास कर सकता हूँ लेकि मान लेजिए कि यहां इसी को देख लिजी आप 27 है इसको इग्रेशिमा मिल सकता है अब मान लेजिए किसी को 14 है और किसी को 18 है इसको पास नहीं किया जा सकता है यहां पर मान लेजिए ने कि इसको 26 है और एक सब्जेक्ट में आया हुआ है 27 तो यह पास नहीं होगा क्योंकि हमें टोर्टल 5 मार्क्स की ग्रेशिंग पावर दी गई है तो अगर मैं इसको यहां 4 देता हूँ तो फिर यहां पे 3 है बास समझ माया तो हमें 5 से ज़दा ग्रेशिंग नहीं देना है तो इसके लिए मुझे यहां इक टोर्टल पर कुछ नहीं करते हैं को कि हमें पता होना चाहिए कि हमने कितना ग्रेशिंग मार्क्स देने का मुझे एक होना चाहिए तभी तो मैं मेजर कर पाऊ होना है हर सब्जेक में पास देना है तो कोई प्रॉलम नहीं है अगर आपको हर सब्जेक में पास ग्रेशिंग पादमास दे रहे हैं तो आप यहां पर सिंपल इस कर नीच लगाएंगे यहां पर सम समने देंगे इस अगर अगर ए लेश दर इक्वल टू फाइव है तो इसमें पलस हो जाए फाइव ठीक है थाटी थाटी करते है नहीं तो जो नंबर है उन नंबर भी ठीक है जब यह सी फीचर्स जो है वापस कॉमा यह और यह हर चीज़ के लिए लेश दैन थाटी तन इसमें पलट फाइव क्वावा जो नंबर है और नंबर है जो नंबर दीखें अगर यह फ्याट्र 35 कर दे नहीं तो जो नंबर है ओशो फिर कॉमा फिर अगर इफ अगर ए लेज़ दर इक्वल टू लेज़ दर चरिक अती है तो इसमें प्लस फाइल अदर वाइस जो है वाइगा अब मैं इसको और इसल्ट आपके सामने ठीक है ज़िए रहे जैसे इन दोनों को सेलेक्ट करने के बाद आप देख रहे हैं कि रिज़र 296 है अगर मैं यहां पर मांग जिए कि अगर 26 कर देता हूं तो इसलेक्ट करने के पर कि यहां पर 245 है देकि रिजन 50 आ रहा है कि किनोंने 5 ग्रेशिंग को एड़ कर दिया है लेकिन जो मैंने सिस्टम बोला कि अगर ओ सिस्टम होता है कैसे होगा चलिए उसको भी समधा देता हूं बज़रार है न सर्थ यह जो भी बताया होता सिंपल था लेकिन अब जो मैं बताने जा रहा हूं वो थोरा सा कॉंप्लिकेटेड है कि मुझे इसमें ग्रेशिंग मार्क्स को एड़ करना है लेकिन फाइव सिस्ट जाता है और मुझे टोर्टल फाइव एड़ करने लेकिन यहां पर हम करते हैं कि एफ अगर एक less than 30 है तो इसमें 30 माइनस जितना कम है कि यहां यह कंडिशन देना हुआ कि इस अगर यह माइनस किया है अगर माइनस दन इक्वल टू फाइव है तो थर्टी माइनस वाइन टू कर देते हैं नहीं तो हम जीरो करें कि अगर यहां लाश्टर जीरों कि यहां देखिए फोर एड़ हो गया जैसी मांक पूरा दिया थिरी बिल गया थिरी जरुति अगर मैं मादू फोर्टीन कर दू तो इसको जीरों मिलेगा क्योंकि ग्रेश्ट मार्ट से पास उनने वाली फीचर नहीं है तो गेश्ट मार्ट से पास अगर हो रहा है तो तो नहीं तो नहीं देना है समझें अब सेल कॉमूला यहां पे लगेगा लेकिन यहां पे लगेगा कि इस अगर ए लेस दैन थर्टी है तो एक और इस चेक करना है कि इस अगर ए 30-a 30 minus 8 less than equal to 5 minus हम जो रिजन दे चुके अगर ऐसा है तो यहां पर 5 minus 0 हो जाए अदर बाइब 0 अब यहां देखे क्या है तो यहां पर यहां पर 5 क्यों गिया कुछ गवार रहा है 5 में हमें चाहिए अब यहां कुछ और देना पड़ेगा साथ तो यहां में चेक कर लिया कि जेट 2 में जो हमें ग्रेशिंग मांग दिया है 5 से कम अगर उतना ही इसको चाहिए तो हमें ग्रेशिंग पावर देना है तो यहां पर हमें सिंपल इसमें 30 माइनर्स जितना चाहिए उतना हमें देना है समंझ कारें आप लोग की नहीं सर्ग जाती नहीं आया ना अगर तो वेर्षिंग अब मां लिए 34 है तीन हम दे चुका अगर मैं 28 है तो यहां दो दे दिया अगर मैं 27 करूंगा तो यहां हो जाएगा क्योंकि ग्रेशी नहीं दो बच्या है इसको देने से पास नहीं होने वाला है समझ रहा है सब अगर हमने 29 कर दिया तो फिर इसको एक ही मिलेगा तो एक ही से पास हो जाएगा जितना जुरुवत पासिंग को उपना ही देना बागी बचेगा तो अगली सब्जेक्ट में भी की सेल कंडिशन होगा कि अगर एक लेश दैन 30 है और फिर एक चेंग लेगा इफ और फिर हमने बोला कि 30 माइनस जो है जो रिजल्ट आएगा अगर ओ लेश दैन इक्वल टू हमने बोला 5 माइनस इसको प्लस किया और इसको प्लस किया और ऐसा अगर है तो क्या करें तो 30 माइनस जो चाहिए इसको उदे दे नहीं तो 0 इसको प्लस किया नहीं तो कि कि अटूब तो कि अटूब AC2 is less than 30 then if चले 30-AC2 अगर less than equal to 5-J2 plus AB2 then 30-AC2 2-0 oh oh हाँ यहाँ पे logical test में इस जाफ में रहे इसका पिक्क करता एक हमने छोड़ दिया था अब जैसे की आप जैसे माग लिजिए की यहाँ पे इसमें हमारा दिया 27-3 दे दिया 29-1 दे दिया और यह हमारा अगें 29 यह हमारा 1 पे लिए समझें पिस्टी तरह से चौता कंडिशन भी लगा सकते हैं तो किसी को डावट इसमें पिलोज जी नवीन जी की डावट कोई कि क्या की दिया दिया कि इसमें इसमें दिख्या है सबसे बात चाहिए कि एक एक जामिन प्रेसमें चार सब्जेक्ट है ठीक है ना पोटल चार सब्जेक्ट है और एक जामिनर के पास टोटल एक एक scan पे 5 ग्रेसी नमबर दिया गया यहां पर क्या था कि हर सब्जेक्ट में 5 नमबर था तो हर सब्जेक्ट में 5 नमबर दे दिया गया यहा पी क्या है कि एक स्टूडेन के लिए पांच नमबर ही अलॉट किया गया है कि आप एक स्टूडेन को पांच नमबर डालने से पास होता है तू अगर दो सब्जेक्ट में अगर आपका पोस्क को लगा है और पांस नंबर को डिवाइड करके डालने में पर अगर वह पास हो जाता है तो आप पांस नंबर ग्रेश दे सकते हो तो अजसे एक पूजा नाम की लड़की है इसने चार सब्सक्राइब एक में 27 आया एक में 29 आया उसमें 29 आया तो इसमें 30 आया मतलब कि इसके तीन पेपर में क्रॉस लेगे अब इक्जामिनर ने देखा कि मैं तीन नंबर इसको दे दूँगा कि ये पास हो जाएगी एक नंबर ये दे दूँगा तो पास हो जाएगी और फिर एक नंबर इक्जामिनर के पास बचे है तो ये दे दिए क्जामिनर के पास तो यूँद नमबर देने के लिए है और उसमें 5 नमबर देके इस पूजा को पास करवा दिया है अगर मान लिजे कि यहां पे 27 होता है तो अब पास नहीं होता को एक्जामिनर के पास अतना नमबर नहीं है ताकि सब्जेक्ट 3 से ओ पास होता है क्याकि चान्मर ओरुटी दे चुका है देग ए यही कैलकुलीशन करना था हमने प्हले सब्जेक्ट में अगर y2 लेश्टन 30 है तो पहले अगर देखिए का क्या फेल है फेल है तो चेक करो कि इसको 5 बाष नूमबर देने से पास हो जाएगी तो हमें 30 माइनस इसका नमबर डाला और बुलेगे क्या यह less than equal to 5 है अगर 5 है तो जितना नमबर चाहिए उतना नमबर दे दो समझें 30 माइनस Y2 तो 3 नमबर चाहिए तो 3 नमबर दे तो इससे 3 नमबर दे दिया दूसरा सब्जेक्ट में लगाया उसे चेक किया क्या यह less than 30 है अगर है तो कितना नमबर चाहिए क्या और नमबर जितना नमबर दे पास है आप दे कि 5 माइनस Z2 हो गया मतलब कि जितना नमबर पांप दे उतना माइनस करके जो बचे गए क्या उसे पास हो जाएगा हो जाएगा तो आप दे दीजिए नहीं तो 0 और ऐसी continuous हम नमबर को plus करते चलेगे यह file में वेज़ देता हूं आप लोग इसकी practice कीज़ेगा ठीक है और बाकिया आप लोग भी बढ़के इसको करके देजिए और अगली class में हम मिलेगे जिसमें हम बात करेंगे text formulas लेकिन if के कुछ formula रह गया है वो हम करा देंगे करेंगा करेंगे